तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर abhishek singh और आप देख रहे हैं my Mechanical support। चलिए मैं आपको एक छोटे से राइड पर ले चलता हूं, ये दिखाने के लिए कि अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं और आपकी पेट्रोल अगर बीच में ही ख़त्म हो जाए तो आप किस तरह से वहां से अपने बाइक की रेस्क्यू कर सकते हैं, वो भी अगर पेट्रोल पंप नज़दीक में। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा कितना शानदार है, बहुत शानदार नज़ारा है यहाँ पे। आप देख सकते हैं चारों तरफ बस खेत ही खेत है और इधर कुछ घर बने हुए हैं। चलिए मैं आपको बता फ्रेंड्स यहाँ का नज़ारा तो काफ़ी शानदार है, लेकिन इस जगह पे जो है वो ना तो कोई पेट्रोल पंप है ना ही कोई मैकेनिक की शॉप है। मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आप अपने घर पहुँच सकते हैं बस इस स्विच की मदद से। फ्रेंड्स बाइक के fuel switch में देखेंगे तो एक तरफ हमारे फ्यूल टैंक बना हुआ है और दूसरा तरफ एरो बना हुआ है। आपको जिस तरफ एरो दिखेगा आपको बस उससे ही मतलब रखना है, मतलब कि अभी एरो नीचे है, मतलब कि यहाँ पे जो भी मोड होगा वो मोड में हमारी बाइक है, तो यहाँ पे है अभी मेन मोड है। मेन मोड पहचानने का सबसे अच्छा तरीका ये है दोस्त कि अगर मेन मोड को देखते हैं तो यहाँ पे जो है वो फुल टैंक का यहाँ पे एक लोगो बना हुआ है। फ्रेंड्स अगर आपके बाइक का फ्यूल लेवल काफ़ी अच्छा खासा रहेगा तो आप जो है वो इस मोड में बाइक को चला सकते हैं। चूँकि हमारे बाइक की जो फिल्टर रहते हैं वो दो तरफ के रहते हैं, एक जो है वो मेन के लिए काम करता है और दूसरा रिजर्व के लिए काम करता है। बाइक के स्विच को इस मोड में अगर कर देते हैं यहाँ पे तो ये जो है वो हमारी बाइक ऑफ मोड में है, मतलब कि अभी जो है वो फ्यूल सप्लाई इंजन तक नहीं होगी और हमारी बाइक स्टार्ट नहीं हो सकती है। तो हमें क्या करना है कि अगर हमारा बाइक मेन में है और अभी बंद हो गया है बीच रास्ते में, तो अभी हम इससे जो है वो ऊपर की तरफ कर देंगे। ये एरो ऊपर की तरफ रहना चाहिए। अभी देख सकते हैं कि ये हमारा रिजर्व का साइन है, मतलब कि टैंक में काफ़ी कम पेट्रोल है। इस टैंक की कैपेसिटी की अगर बात करते हैं तो सवा से डेढ़ लीटर जब हमारे टैंक में फ्यूल बचता है तो ये बाइक जो है वो रिजर्व में लग जाती है। और रिजर्व लगाने का तरीका यही है कि आपको जो ये एरो है ये ऊपर के साइड रहना चाहिए। मैं Passion Pro के लिए बता रहा हूँ, सभी बाइक में लगभग लगभग यही सिस्टम रहता है। आप वहाँ देखेंगे तो इसी तरह से कुछ एरो बनाए हुए रहते हैं। और अगर आप fuel switch को रिजर्व की तरफ कर देते हैं तो आप जो है वो इस बाइक में पूरे सवा से डेढ़ लीटर अभी पेट्रोल बचा हुआ है और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप तब तक जो है वो किसी ना किसी ऐसे जगह पहुंच जाएंगे जहां से आप पेट्रोल फिर से इसमें रिफिल कर पाएंगे और आप अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच पाएंगे। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो में लाते रहूँगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय मैकेनिकल, धन्यवाद दोस्तों।